हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे, अच्छे होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके पार्टनर देर रात, देर रात कह रही हूँ <laughs> आपके पार्टनर AAJ SUBAH SUBAH क्या सोच रहे थे, ठीक है। AAJ SUBAH SUBAH आपके पार्टनर क्या सोच रहे थे, ये हमारा रीडिंग का टॉपिक रहने वाला है। और आज सुबह की रीडिंग हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इस रीडिंग में हम सुबह की एनर्जी को चेक कर रहे हैं। अर्ली मॉर्निंग आपके पार्टनर क्या सोच रहे थे आपके बारे में, ये सीधा सा टॉपिक रहने वाला है। आपके पार्टनर कांटेक्ट में है, नो कांटेक्ट में है, ये रीडिंग सबके लिए होगी। ये रीडिंग कौन-कौन देख सकता है, तो ये रीडिंग हर कोई देख सकता है। Married, unmarried, extra marital affair, या फिर डाइवोर्सी, या फिर, अ, जो है एक पर्सन की शादी किसी दूसरे पर्सन से हो गई है, ठीक है। तो ये जो है ना, है ना, वैसे लोग देख सकते हैं, या सेम जेंडर सेक्स भी देख सकते हैं ये रीडिंग, ठीक है। तो आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा। इस रीडिंग में आप सबको जो है ना, आप सबको काफ़ी चीज़ें देखने को मिलेंगी, काफ़ी चीज़ें जानने को मिलेंगी। यस, आप लोग जो है यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड शो ज़रूर कीजिए, यूनिवर्स को बताइए कि आप कितने पॉजिटिव पर्सन हैं, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको काफ़ी हीलिंग, काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। और मैं खुद भी जो है ना मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए हीलिंग करती हूँ, तो मैं चाहूँगी कि ये जो हीलिंग्स हैं, मैं जो हीलिंग करती हूँ, इसका फ़ायदा आप उठाएं। फ्री ऑफ कॉस्ट होता है हीलिंग। तो यस, आप जो है ना अपनी हीलिंग का फ़ायदा ज़रूर उठाएं इस चैनल को सब्सक्राइब करके। सिर्फ सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब करने में आपका एक रुपया भी नहीं लगता है, ठीक है। तो चलिए फिर करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं क्या कार्ड्स बताते हैं हमें आपके पार्टनर के बारे में, ठीक है। सो, AAJ SUBAH SUBAH वो क्या सोच रहे थे, कार्ड्स निकालते हैं। डिवाइन हमें प्लीज़ बताएं अर्ली मॉर्निंग क्या सोच रहे थे मेरे व्यूअर्स के partner. Thank you so much. Okay, thank you so much divine angels universe. Okay, देखते हैं कार्ड्स की एनर्जी क्या है। Okay, thank you so much. Okay, strength, Six of swords, three of cups, Hierophant, Hangman, Lovers, Temperance. Okay, thank you so much divine. Justice, Sun. मेरे पास है nine of cups, bottom of the deck है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, आपके पार्टनर का कार्ड। अब मैं आपके लिए कार्ड निकाल लेती हूँ इसी डेक से। मेरे व्यूवर्स की एनर्जी क्या है डिवाइन, प्लीज़ हमें बताएं। Devil and king of wands. Okay, Capricorn आपका साइन हो सकता है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस हो सकता है। नंबर सिक्स आपकी लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट हो सकता है कि क्योंकि दोनों ही कार्ड के नंबर सिक्स आए हैं। सॉरी, नंबर सिक्स कह रही हूँ, नंबर फाइव और नंबर सिक्स आए हैं, तो नंबर फाइव भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, नंबर सिक्स भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। हो सकता है कि जून महीने से आपकी बात ना हो रही हो आपके पार्टनर से, ऐसे भी कुछ चांसेस दिखाई दे रहे हैं मुझे, ठीक है। सो गाइज, uh, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड में कि आपके जो पार्टनर हैं, ठीक है, मुझे ऐसी एनर्जी में दिखाई दे रहे हैं जहाँ पे मैं देखूँ तो देखो आप अपने पार्टनर के हरकतों से परेशान हो, ठीक है। इनकी हरकतें ये हैं कि ये पर्सन को जब भी आपकी ज़रूरत होती है तो ये पर्सन आते हैं। फिज़िकल इंटीमेट, फिज़िकल इंटीमेसी के लिए जो है ना ये पर्सन आ जाते हैं आपके तरफ। फिज़िकली ये पर्सन इन्वॉल्व होने के लिए आ जाते हैं आपके तरफ, जो कि आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है, जो कि आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा गलत है, बहुत ही ज़्यादा एनजाइटी, बहुत स्ट्रेस होता है। आपको समझ नहीं आता है कि भाई आप क्या करो। आपकी एनर्जी ऐसी है ना जहाँ पे आप इस रिश्ते में क्लैरिटी चाहते हो, आप इस रिश-, इस, इस पर्सन के साथ कोई ये नहीं चाहते हो कि इनका घर बर्बाद हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहते हो आप। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर ही हैं जो कि आपके साथ प्रॉब्लम करते हैं, ये पर्सन ही हैं जो कि आपके साथ प्रॉब्लम करते हैं। और मुझे ऐसा भी फील होता है कि आपके रिलेशनशिप में आपको काफ़ी इश्यूज़ फेस करने को मिलता है। आपकी ज़िंदगी में आपको बहुत सारे इश्यूज़ फेस करने को मिले हैं। आपकी ज़िंदगी में काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे आपको, अ, वेट करना पड़ता है।
काफ़ी क्लियरली दिख रहा है गाइज मुझे यहाँ पे कि आपके जो पार्टनर है ना आपको लेकर के, देखो आपकी ऐसी एनर्जी है जहाँ पे आप चाहते हो कि पर्सन आपको लेकर के स्ट्रिक्ट डिसीजन लें, क्लियर डिसीजन लें, क्लियरिटी आपको चाहिए। आपको ये नहीं चाहिए कि कुछ भी बोल दे, कुछ भी कर दे, है ना, और आप सोचते रह जाओ कि भाई क्या हो रहा है, क्या कर रहा है, ये कब जो है ना मेरे साथ अच्छा करेगा। आप यही सोच रहे हो क्योंकि आप जो है ना इस पर्सन के प्यार के भूखे हो, आप इस पर्सन से प्यार चाहते हो, ऐसा मुझे फील होता है। आपके अंदर ऐसा लग रहा है ना जैसे कि आपका ये पर्सन कई बार यूज़ भी कर चुका है, आपको लगता भी है ये पर्सन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर इस पर्सन के साथ आपका हो सकता है, या ये पर्सन के जो फादर हैं वो काफ़ी स्ट्रिक्ट हैं। इस पर्सन के अंदर मुझे दिखता है कि इनके फादर की एनर्जी जो है बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे है और इनके फादर की वजह से भी रिश्ता यहाँ पे आप दोनों का बिगड़ा हुआ हो सकता है, ठीक है। तो ये आपकी एनर्जी है। आप दोनों हस्बैंड वाइफ हो तो आपके ससुराल वाले काफ़ी ज़्यादा परेशान करते हैं आपको और ससुराल वालों की वजह से ही आप घर से बाहर भी निकले हो, ठीक है। आपको अपने मायके में रहना पड़ रहा है क्योंकि आपके ससुराल वाले ठीक नहीं हैं, ठीक है। और अगर आप मेल पर्सन हो तो अगेन मैं कहूँगी कि आपकी पर्सन को जो है ना इनके मायके वाले लेके चले गए हैं और वहीं पे इनको रख रहे हैं। आप कितना भी समझाने की कोशिश कर रहे हो लेकिन आपका जो पर्सन है वो आ नहीं रही है, ठीक है। तो ये दिख रहा मुझे। अब जो है यहाँ पे क्या दिख रहा है कार्ड में वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे है मेरे पास लियो की एनर्जी, जेमिनाई की एनर्जी है, जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस है, टॉरस की एनर्जी है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस मैंने कहा, एरीज कहा, ठीक है। देखो सारे साइन अवेलेबल हैं, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि ये साइन नहीं है वो साइन नहीं है, हर एक साइन है। आप रीडिंग के ऊपर फोकस करो बस, ठीक है, रीडिंग के ऊपर फोकस करो, बाकी कुछ और नहीं, ठीक है। सो गाइज़ यहाँ पे जो मुझे नज़र आ रहा है कार्ड में, मुझे ये दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है, आप जिनके साथ भी रिलेशनशिप में हो, देखो ये पर्सन की सुबह के थॉट यही हैं कि आपकी याद बहुत ज़्यादा आ रही थी, क्योंकि यहाँ पे लवर्स एंड यहाँ पे स्ट्रेंथ का कार्ड जो कि बताता है कि आपके रिलेशनशिप में आपके पार्टनर ने आपको बहुत मिस किया है आज। बहुत स्ट्रॉन्ग वे में आपके तरफ अट्रैक्शन हो रहा था, सुबह सुबह आपकी तरफ आने की इच्छा हो रही थी, आपकी तरफ बात करने की इच्छा जग रही थी, आपकी तरफ आना है इस पर्सन को, ऐसा इस पर्सन को लग रहा था। इस पर्सन को लग रहा था कि यार कुछ भी कर लो, बस जाना तो इसी के पास है, जाना तो यहीं पे है। आपके पार्टनर अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। आज सुबह सुबह जो इनके थॉट्स रहे हैं ना, काफ़ी हाई लेवल पे रहे हैं। ये पर्सन अपने थॉट्स को कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। ऐसा लग रहा है जैसे कि नहीं यार चलो यार चलते हैं ना, आगे चलते हैं ना, ऐसी चीज़ें करते हैं ना, वैसी चीज़ें करते हैं ना। तो ये चीज़ें जो है ना अंदर ही अंदर अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा चलती हुई दिखाई दे रही हैं आपके पार्टनर के अंदर।
मुझे ऐसा फील होता है कि यस आपके पार्टनर के मन में, आपके पार्टनर के दिल में हज़ार तरीके की चीज़ें हैं, हज़ार तरीके की बातें हैं और ये पर्सन हज़ार तरीके की चीज़ें करते भी हैं। यहाँ पे विजुअलाइज़ कर रहे हैं आपको, यहाँ पे इनको सेक्सुअल चीज़ें भी यहाँ पे दिखती हैं आपके अंदर। ऐसा लगता है कि ये पर्सन अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, आपको सोचने से, आपको सोचने से ये पर्सन के मन में कंट्रोल हो ही नहीं रहा है, नहीं हो पा रहा है इस पर्सन के अंदर। मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन जो है ना अपने आप में बहुत ज़्यादा परेशान है, अपने आप के एंजाइटी, अपने आप के स्ट्रेस को झेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे लगता है कि आपके पार्टनर सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी में है। सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड जो कि बताता है कि भाई आपका जो रिश्ता है ये बहुत सुंदर सा रिश्ता है, बहुत ही अच्छा सा रिश्ता है और इस रिश्ते में ना कहीं ना कहीं आपके जो पार्टनर हैं वो आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं। आपके साथ रिश्ते को ना एकदम जो एक होता है ना कि बैलेंस करके रिश्ता, बैलेंस करके रिश्ता जो है ना ये पर्सन चलाना चाहते हैं। ये पर्सन ऐसी एनर्जी में है ना जहाँ पे ये पर्सन चाहते हैं कि सब कुछ बेहतर हो, सब कुछ अच्छा हो, सब कुछ बैलेंस में रहे, ना आपके तरफ से कुछ बिगड़े ना इनके तरफ से कुछ बिगड़े और सब कुछ बेहतरीन से बेहतरीन होना चाहिए। आपके पार्टनर के मन में ये सारी चीज़ें चल रही हैं, ये सारी बातें चल रही हैं और ये पर्सन अंदर से बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फील करते हैं, वो भी आपके लिए, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए पॉजिटिव फील करते हैं। इनके मन में ऐसा होता है ना कि जैसे कि अरे यार चलो ना, हो जाता है ना, हो जाता है ना, ये चीज़ें कर लेते हैं ना, वो चीज़ें कर लेते हैं ना, तो वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। मुझे ऐसा दिख रहा है कि ऐसी जो पर्सन है ना आपके, आपको लेकर के सोच विचार कर रहे हैं, आपको लेकर के देख रहे थे आज सुबह सुबह। देखिए ये पर्सन के मन में आ रहा था आपके साथ अपने रिलेशनशिप को स्टेबिलिटी में लाने का। आपके तरफ ये पर्सन का है कि ये पर्सन आपकी तरफ अगर आते हैं तो इनको बहुत सारी चीज़ें को साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा। यहाँ पे अगर थर्ड पार्टी है भी ना तो थर्ड पार्टी के साथ इनको यहाँ पे अलग होना पड़ेगा। थर्ड पार्टी के साथ इनका रिश्ता ख़त्म करना होगा, ख़त्म, एकदम ख़त्म, ठीक है। तो वो जो है ना रिश्ता थोड़ा सा यहाँ पे डिफ़िकल्ट है, तो ख़त्म करना यहाँ पे बनता है आपके पार्टनर का रिश्ता। यहाँ पे ऐसा लगता है कि ये पर्सन थर्ड पार्टी के साथ, ये देखो यहाँ पे यही कर सकते हैं कि आपको एक्सेप्ट करे और थर्ड पार्टी को यहाँ से छुटकारा करे। तो यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन अंदर से ना ये मन तो बना रहे हैं कि ये पर्सन जो है ना जैसे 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 आपके करीब आएंगे वैसे वैसे थर्ड पार्टी से किनारा करेंगे और किनारा करके फाइनली यही करेंगे कि उनको डाइवोर्स लेना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि पर्सन आपकी तरफ आएंगे, ठीक है, आपकी तरफ आएंगे एंड इस ऐसा इस पर्सन के अंदर दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर के अंदर ना आ, वो एक होता है ना हायरोफेंट की एनर्जी, ठीक है। तो जैसे कि दिल है, दिल है, दिल है, तो ये पर्सन का दिल जो है ना, दिमाग जो है ना आपकी तरफ पूरा है ना, पूरा भरा हुआ है। ऐसा लग रहा है जैसे कि आपकी तरफ एक कहीं ना कहीं जो नेक्स्ट लेवल की एनर्जी है ना, वो आपके पार्टनर वो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि आपके पार्टनर के मन में बहुत सारी चीज़ें चलती हैं, बहुत सारी मन की बातें होती हैं। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर का जो मन है ना वो बहुत ज़्यादा मतलब पॉजिटिव है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा फील हो रहा है मुझे, यहाँ पे ऐसा लग रहा है जैसे कि आपके पार्टनर हायरोफेंट की एनर्जी में है। आपके पार्टनर का जो मन है कहीं ना कहीं आ, आ, ऐसा हो गया है ना जहाँ पे ये पर्सन को लगता है कि भाई इक्वली चलना चाहिए। आपके पार्टनर ट्रेडिशनल तरीके से आपको एक्सेप्ट करना चाहते हैं, ये रीति रिवाज के साथ आपको शादी करके ले लेके आना चाहते हैं। ये पर्सन कुछ ऐसे नहीं करना चाहते हैं कि बस जैसे तैसे कर लिया कर लिया। ये पर्सन को कोर्ट मैरिज करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ये पर्सन कोर्ट मैरिज नहीं करना चाहते हैं। ये पर्सन पूरी तरीके से ट्रेडिशनल वे में शादी करना चाहते हैं आपके साथ, पूरे रीति रिवाज, इनके मदर फादर जो भी है रिलेटिव्स इनके आए और तब जो है ना आप दोनों की शादी हो। ये पर्सन की ऐसी एनर्जी है। ये पर्सन का ऐसा लग रहा है जैसे कि ये पर्सन सन की एनर्जी में है, यानी कि आपके साथ फ्यूचर देख रहे हैं, बच्चे देख रहे हैं, बहुत टाइम तक सेपरेट रह चुके, अब जो है सेपरेशन नहीं चाहिए, अब आपके पार्टनर को सेपरेशन नहीं चाहिए। अब लगता है ना कि जैसे कि ज़िंदगी अब जिएंगे आपके पार्टनर, क्योंकि इस पर्सन ने काफ़ी लंबा टाइम ऑलरेडी ले लिया है, काफ़ी लंबे टाइम तक ये पर्सन इधर उधर की बातें करते रहे हैं, लेकिन अब लगता है कि नहीं, बहुत हो चुका है इधर उधर की बातें, अब जो है ना हम करेंगे ये करेंगे, अब जो है ना चीज़ें हम वो करेंगे। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर के मन में बहुत ज़्यादा चीज़ें चल रही हैं, बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। लगता है जैसे कि आपके पार्टनर आपको लेकर के बहुत ज़्यादा खुश होते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा दिख रहा है नाइन ऑफ कप्स का कार्ड, नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी बताती है कि आपके पार्टनर तो दुआ भी मांग रहे हैं <laughs> दुआ भी मांग रहे हैं, प्रार्थना भी कर रहे हैं कि अरे मिलन, मिलन तो होना चाहिए ना, मिलन होना चाहिए, आप दोनों का मिलन होना चाहिए। और मैं भी प्रे करती हूँ कि आप दोनों का मिलन हो, बहुत जल्दी मिलन हो, आप दोनों की इच्छाएं बहुत जल्दी पूरी हो। ईश्वर करे कि आप दोनों साथ में आएँ, आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से रिलेशनशिप में रहें, यही प्रार्थना है ईश्वर से। यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसा कि आपके पार्टनर को फील हो रहा है कि भाई आप तो बहुत बदल गए हो, आपकी एनर्जी काफ़ी अलग हो गई है, आप काफ़ी रूड हो गए हो, काफ़ी ऐसे पर्सन हो गए ना जिसे तख्ता पलट कहते हैं ना कि वो इंसान हो गए ना जो चुटकी में सारी चीज़ों को हिला के रख दोगे, वैसे वाले पर्सन हो गए हो आप। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके लिए जो पॉजिटिव एनर्जी है ना, आपके दिल में आपके पार्टनर के लिए है, आपके पार्टनर के मन में है। आपके पार्टनर को लगता है कि भाई आप वो पर्सन हो जिसके साथ ये पर्सन अपना जीवन जी सकते हैं, आप वो पर्सन हो जिसके साथ ये पर्सन अपनी पूरी ज़िंदगी जी सकते हैं। सो यस, मुझे ऐसी एनर्जी फील हो रही है, मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर के साथ आपका कनेक्शन बहुत स्ट्रांग वे में है, आपके पार्टनर के साथ आपका जो कनेक्शन है ये बहुत ज़्यादा डीप लेवल पे है और ये पर्सन के साथ आपका कनेक्शन तो होना ही चाहिए, आपके पार्टनर को ऐसा फील होता है, ठीक है। सो गाइज ओवरऑल अगर देखा जाए ना तो ये दिख रहा है मुझे आपके पार्टनर सुबह सुबह आपके बारे में इतना डीपली सोच रहे हैं। और क्या चाहिए गाइज, और क्या चाहिए? देखो इस रिलेशनशिप में आपकी जो एनर्जी आई है ना, ये एनर्जी जो आई है इसकी हीलिंग करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। आपको सबसे पहले प्रोटेक्शन के लिए बता देती हूँ, आप ये ब्रेसलेट ले सकते हो, ठीक है। प्रोटेक्शन के लिए आप ये ब्रेसलेट भी ले सकते हो, इसमें का मेरे पास पेंडेंट भी है, पेंडेंट भी अवेलेबल है मेरे पास, ठीक है। साथ ही साथ आप अपने रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करने के लिए रोज़ क्वार्ट्ज के साथ ब्लैक टर्मोलाइन का ब्रेसलेट ले सकते हो, ठीक है। अभी मेरे टेबल पे यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, नहीं तो मैं दिखाती आपको, ठीक है। आ, और साथ ही साथ अगर आप अपनी हीलिंग चाहते हो, ठीक है, तो इस ब्रेसलेट का भी यूज़ करो, ठीक है। इस ब्रेसलेट यानी कि ये है टाइगर आई का ब्रेसलेट, इस टाइगर आई ब्रेसलेट का यूज़ करो, देखो आपकी लाइफ में कितने ज़्यादा चेंजेस आते हैं, ठीक है। तो ये जो है ब्रेसलेट आप यूज़ करो, काफ़ी अच्छे चांसेस, काफ़ी अच्छे बदलाव आपकी लाइफ में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो टाइगर आई का ब्रेसलेट भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक, अपने रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करने के लिए, या आप इस रिलेशनशिप से जो चाहते हो ना निगेटिविटी को बाहर निकाल के फेंक दो तो कर सकते हो, ठीक है। अगर आपके रिलेशनशिप में ब्लैक मैजिक हुआ है, आपको लगता है कि ब्लैक मैजिक हुआ है, तो मैंने ये रिंग पहनी है, आप लोग देख सकते हैं मैंने रिंग पहनी है अपनी, ठीक है। हाँ, ये देखो, ये कितनी खूबसूरत सी रिंग है, है ना। तो ये जो रिंग है ये जेंट्स की रिंग भी बनती है, मेरे पास अवेलेबल है, अभी टेबल पे यहाँ पे है नहीं। आ, मैं मेरे क्लाइंट की दूसरी रिंग बन के आई है, तो उनकी रिंग भी मैं आपको दिखाऊंगी, वो जेंट्स की रिंग है, ठीक है। जो, जो लोग जो है ना मेल पर्सन है उनकी रिंग है, या फिर आप अपने पार्टनर के ऊपर से ब्लैक मैजिक हटाना चाहते हो तो सिंपल सी उनकी फ़ोटो लेनी है, ठीक है। जैसे कि मान लो कि ये, ये उनकी फ़ोटो हो गई, ठीक है। अब आपके पार्टनर के ऊपर ना ये जो रिंग है मैं निकाल नहीं सकती, ठीक है। एक बार मैंने वियर कर लिया है तो उसके बाद मैं निकाल नहीं सकती, इसका रूल है। आपको मान लो कि ये रिंग है और रिंग के ऊपर जो है ना, ये जो फ़ोटो के ऊपर ना इस रिंग को रख देना है, आपके पार्टनर के ऊपर जो ब्लैक मैजिक हुआ होगा ना सब कुछ रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें इतनी ताकत है, इस रिंग में इतनी ताकत है, ठीक है। तो इस रिंग को लेने के लिए आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे। बाकी मैं मिलूंगी आपसे दोबारा किसी और रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye, take care and Radhe Radhe.